सब्सक्राइब कीजिए law updates यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस करें न्यू लॉ रिलेटेड जानकारी के लिए।
कई बार ऐसी खबरें सुनने या देखने को मिली होंगी कि पुलिस किसी होटल में दबिश देती है और वहां से अविवाहित कपल को हिरासत में लेती है। हालांकि इस बात पर गौर करना होगा कि किसी लड़का या लड़की के एक साथ होटल में ठहरना किसी तरह का कोई अपराध नहीं है, लेकिन उसके बावजूद पुलिस उनको गिरफ्तार कर लेती है। ऐसे में अविवाहित कपल भी अपने अधिकारों और कानून से अनजान रहते हैं और पुलिस को देखकर वो डर जाते हैं। इसके साथ ही वो डर के कारण पुलिस के खिलाफ आवाज़ नहीं उठा पाते हैं। अनमैरिड कपल को भी कई अधिकार मिले हुए हैं, लेकिन लोगों को इन अधिकारों की जानकारी नहीं होती है, जिसकी वजह से उन्हें परेशानी का सामना करना पड़ता है। खुद को मिले अधिकारों के बारे में जानकर इस परेशानी से छुटकारा पाया जा सकता है। ये हैं कुछ अधिकार जिनके बारे में हम अभी डिस्कस करेंगे। संविधान के दायरे में संविधान ने भारत के नागरिकों को कहीं देश में कहीं भी जाने की इजाज़त दी हुई है। ऐसे में अनमैरिड महिला और पुरुष जिनकी उम्र 18 साल से ज़्यादा है और दोनों अपनी मर्जी से होटल के एक कमरे में जाते हैं तो यह गैरकानूनी नहीं है। कपल आराम से होटल का कमरा लेकर रुक सकते हैं। होटल एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अनुसार भी ऐसा कहीं लॉ नहीं है जो किसी बालिग लड़के और लड़की को किसी होटल में कमरा बुक करने से रोके। वहीं सुरक्षा की दृष्टि से दोनों के पास कोई पहचान पत्र होना चाहिए। पूछताछ कर सकती है लेकिन गिरफ्तार नहीं। सिर्फ अविवाहित होने के कारण कपल के किसी होटल में रुकने के कारण पुलिस उन्हें गिरफ्तार नहीं कर सकती है। नियमों के मुताबिक अगर लड़का लड़की अपनी मर्जी से उस होटल या कमरे में पहुंचे हैं और उनके खिलाफ किसी तरह की किसी ने शिकायत की है तो फिर पुलिस उनसे पूछताछ तो कर सकती है, लेकिन उन्हें गिरफ्तार नहीं कर सकती। मर्जी से शारीरिक संबंध बनाना गैर कानूनी नहीं। होटल के किसी कमरे में जाकर 18 साल या उससे ज़्यादा उम्र के दो वयस्क आपसी सहमति से शारीरिक संबंध बना सकते हैं। किसी कपल का किसी होटल में जाकर कमरा बुक कराकर क्वालिटी टाइम स्पेंड करना गैरकानूनी नहीं है। सार्वजनिक जगहों का रखें ध्यान। दो वयस्क अपनी मर्जी से शारीरिक संबंध तो बना सकते हैं, लेकिन इसमें सार्वजनिक जगहों का ध्यान रखा जाता है। भारतीय कानून के मुताबिक सार्वजनिक जगहों पर लड़का लड़की के अश्लील हरकत करने को गुनाह माना जाता है। सार्वजनिक जगहों पर गलत हरकत करते पाए जाने पर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। अश्लीलता फैलाने के जुर्म में जेल की हवा भी खानी पड़ सकती है। इसलिए प्यार का इजहार सार्वजनिक जगहों पर करने से बचना चाहिए। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो फिर वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो और अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसी ही जानकारी के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।